दोस्तों screen recording software के बारे मुझसे बहुत सारे लोग सवार पूछते हैं कि कौन सा software जो है वो बहतर है किसमें हमें जो है draw करने का भी feature मिल चाहे highlight करने का भी feature मिल चाहे sketching करने का भी feature मिल चाहे यह सारी चीजे तो ऐसे तो बहुत सारे software है लेकिन आज के इस वीडियो में आपको एक online screen recorder के बारे में पताऊंगा उसमें आपको सारे tools मिल चाहेंगे और आप directly जो है अपने browser से अपने screen को record कर सकते हैं वो भी अच्छी quality में साथ ही वहां पर जो है आप draw अगेरा भी कर सकते हैं तो description के link को follow करके आपको चाहना है ACE Thinker website के उपर वहीं पर आपको tools मिलेगा मैं आपको बदाता हूं कि कैसे उसका use करना है और क्या-क्या वहां पर features आपको मिलते हैं अगया अगया तो बैहू अभी ACE Thinker website के ओपर यहाँ पर आप दीख सकते हैं free screen recorder online हमारे बास दो आप्शन है कि start का और try pro version for windows और mac आप चाहँ है अपर प्रोवर्जन डाउनलोड कर सकते हैं अपने Windows या फिर Mac machine के लिए यहाँ आप simply जो है browser का use करके screen को record कर सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर डाइक लिए स्टार्ट के ओपर क्लिक करते हैं launching application और यह application जो है वह launch हो गया अगर यहाँ पर फॉर्स टाइम आते हैं तो आपको एक मिनट का time लगेगा application को launch करने में कुछ files download होंगी कुछ processing यहाँ पर होगा तो आप जो है एंतजार कर लेज़ेगा दर फाइनली यह application जो है हमारा launch हो गया है यहाँ पर हमारे पास कुछ कि कितने एरिया को download करना है आप चाहें तो custom तरीके से भी इसे कस्टमाइज कर सकते हैं मैं यहाँ पर फुल स्क्रीन चूज कर लेता हूं यहाँ पर हमारे पास settings का option है सेटिंग में आप जो है नॉर्मली shortcuts वगरा के editing कर सकते हैं कि कौन सा shortcut यूज करना है आप कहां पर अपनी files को safe करना चाहते हैं उसकी settings कर सकते हैं उसके साथ ही यहाँ पर recordings में आपको बहुत सारे options मिल जाते हैं mouse show करना है कि नहीं करना है टूल बार जो है उससे show करना है कि न यहाँ पर shot key, hot key वगरा है microphone on है hot key यह है start करने के लिए stop करने के लिए और show or hide recording toolbar, okay, one, go, अब यहाँ पर हमारे recording जो है वो start हो गई है, यहाँ आप देख सकते हैं tool bar है हमारे पास, तो आप इसी चाहें तो hide करके कहीं पर रख सकते हैं या फिर आप से बिले show कर सकते हैं, यहा highlight कर सकते हैं, यहाँ पर आपके पास arrows वगरा है, shape है, circle है, बहुत सारी चीज़े हैं, तो आप अपने according यहाँ पर color वगरा change करके, यहाँ पर highlights वगरा कर सकते हैं, आप कोई भी shape यहाँ पर draw कर सकते हैं, highlight करने के लिए, या फिर आप simply erase करना चाहते हैं, तो erase भी यहाँ पर क और यह आ गई यहाँ पर हमारी final video editor में, हम यहाँ से चाहें तो इस video को trim कर सकते हैं, simply आप जो है area चूस कर लेज़े कि कितने area को आपको रखना है, अगर स्टार्टिंग में आपने कुछ बगवास की है, तो उसे आप यहाँ से directly delete कर सकते हैं, ओके जब यहाँ आप चूस कर प्रिवियो करके देख लेजिए, उसके बाद finally आपको चाना है, यहाँ से save में, और यहाँ पर आप अपने computer में, आप save कर सकते हैं, आप zip create कर सकते हैं, या फिर आप एडिट कर सकते हैं, इस video को directly upload कर सकते हैं, या फिर Vimeo वगयरा पर directly upload कर सकते हैं, तो चली save as video file, किस format में और कहाँ पर save, और यह हमारा published video file, अब यहाँ पर आप directly play कर सकते हैं, यहाँ पर open folder में जागर के आप अपनी file को देख सकते हैं, तो यह है हमारी recording file, है ना, तो quality भी काफी अच्छी है, आपको sketching के भी features मिल जाते हैं, तो यह काफी अच्छी बात है, इस screen recorder का, और सारी चलिए इससे cut कर देते हैं, तो यह था ACE Thinker, free online screen recorder, okay guys, तो मुझे उमीद है कि आप लोगों के लिए वीडियो helpful लाओगा, आप लोगों को पसंदा होगा, तो प्लीज इस वीडियो को like and share जरूर कीजिए, like तो जरूर कीजिए, ऐसे ही और भी interesting वीडियो आप डिए इस tips and tricks क के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब कर सकते ही, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, अल्ला हाफिस,